अलो फ्रेंट्स वेलकम बेक टो मैं चैनल आज के इस एनलेसस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं लॉइड इस्टील के उपर तो हम लोग इंट्रिटरल डिसक्रशन करने वाले हैं जो इसको फोल्ड करना है या बेचना है या फिर अगर किनी को फ्रेस खड़िदारी करना है तो कब करेंगे तो हम लोग जो है एक एक बातों पर डिसक्रशन करेंगे तो आप लोग जो है वीडियो को लाश्ट टेक देखीगा इससे आपको भी सभी चीजों की जानकारी हो जाए लेकिन उससे पहले हम लोग एक बार करते हैं इसके ऊपर काफी सारा रिक्वेश्ट आ रहा था जो इसके ऊपर सब्सक्राइब करके बताई है तो देखिए यह है इनवेट का आपको मंतली चार्ट अगर यहां पर देखेंगे तो मंतली चार्ट में हम लोगों को क्लियर ली एक चीज दिखे रहा है जो कि आपक 3.6 के पास जो है इस स्टॉक के पास रेसिस्टेंस है और यहां पर अगर यहां पर देखेंगे तो इसी लेवल को इससे पहले ब्रेक किया था और उसके बाद आपको कभी भी इसको ब्रेक नहीं किया अप साइड में यहां पर जो है कंटिनुरस आपको कॉन्सलिडेट कर र साइट आपको 14 14 है और उपर की साइट आपको 24 है इस दो लेवल के बीच में इस 10 रूपीच के बीच में जो है आपको यह इस टॉक कंटेन्यू यहां पर ट्रेड कर रहा है तो अब जिनको भी यहां पर फ्रेस पोजिशन बनाना है तो वो लोग वेट करेंगे इसके ब्रिक ब्रेक आउट का क्योंकि जब तक अगर स्टॉक को अपसाइट जाना अगर अपसाइट मुव्मेंट करना है तो फिर आपको इस लेवल को ब्रेक करना होगा तो जो लोग भी यहां पर फ्रेस पोजिशन बनाना चाहते हैं तो वो लोग यहां पर मेक्सिऊड करें कि इस ले अगर आपको यहां पर 33 तो इसलीय जहाए इस टॉक में अभी फ्रेस पोईशन नहीं बनाना चाहिए क्योंकि यह चार्ट में ऐसा दिख रहा है जो अभी आपको बिल्कुल रेंज मांट है तो एक बार इस रेंज को ब्रेक होने दिजे 24 के ऊपर स्टॉक को सस्टेन करने दिजे एक से दो दिन फिर जो है हम लोग यहां पर फ्रेस पोजिशन बना सकते हैं या फिर जो लोग नीचे की पोजिशन से अल्रेडी बना चुके हैं तो वो लोग जो है अभी आपको एकजिट करना भी सही नहीं रहेगा वो लोग आप कर सकते हैं तो चलिए अब हम लोग वापस आते हैं लॉइड स्टील के ऊपर लॉइड स्टील में जो है इससे पहले भी मैंने दो वीडियो बना रखा है और यहां पर जो है इससे पहले अगर आप लोगों को याद होगा तो इस ब्रेक आउट से ज्यादा हो चुका है मोर दन 700 पर संट का रिटर्ण जो है यहां पर आपको दे चुका है सौरी यहां पर आपको more than 500 पर संट कर रिटर्ण हुआ है क्योंकि हम लोगों ने यहां पर आपको इस हाई के ऊपर पकड़ा था तो अगर आप यहां से रेखेंगे तो 4 क्योंकि उससे क्या होगा आपका इन्वेस्टमेंट निकल जाएगा और जो है आपका रिटर्ण करता है तो आप जो है उस रैली को मिस नहीं करेंगे तो यह तो था उन लोगों के लिए जिन लोगों ने आपको इस लेबल से या नीचे की लेबल से यहां पर होल्ड करके र यहां पर देखिए जो कहीं पर भी आपको रिट्रेस्मेंट नहीं हुआ है एक वीक यहां पर जरूर नीचे की और इस टॉक गया था और प्रेस ब्रेक आउट दिया था और कंटिन्यू आपको हाई पर ही इस ट्रेड कर रहा है तो जो लोग फ्रेस पोजिशन बनाना चाहत यहां पर वेट करेंगे क्योंकि डेली चाट में अगर आप देखिए गा तो डेली चाट में जो है इस टॉक काफी अच्छा जो है एक हायर है हायर लोग का पैटर्न यहां पर कंट्रीनस फॉर्म कर रहा है अब हम लोगों को यहां पर वेट करना है एक बार फिर से अगर है काफी आपको एक अच्छा लोगा लोग का फॉर्मेशन कर रहा है और कफी एक अच्छे ट्रेंड में स्टॉक सब्सक्राइब बना सकते हैं लेकिन उसके लिए आपको फोरा सा वेट कर ना होगा लेकिन एक और चीजह हां पर यार रखीगा जो लोग भी यहां पर फ्रेस यहां पर 3 रूपीज से 15-16 रूपीज तक और अभी भी ऊपर की और जा रहा है तो 50% quantity अभी आप ले सकते हैं अगर यहां से आपको 45-50 रूपीज चला रहता है तो आप trend को miss नहीं करेंगे और अगर आपके पास अगर यहां से आपको फॉल होता है तो remaining 50% जो है आप नीचे के लेवल पर डाल सकते हैं लेकिन अभी जो है 50% quantity से ही और remaining अगर फिर से नीचे आता है तो आप जो है रेमेनिंग 50% से और यहां पर इंटरी कर सकते हैं एर आप लोगों को लेवल्स जो है clear क्लियर होग्या होगा आप लोगों को क्या करना है और अगर नीचे की लेवल से बने हैं तो आप लोग को जो है यहां बिलकुल रहुआ क्योंकि आरेदी a एक अच्छे profit में एं 400% से ज़्यादा के profit में तो आपको यहां पे जो है बिल्कुल बने रहना चाहिए यहाँ पे जो है और अच्छा मुनाफ़ा आपको हो सकता है अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो एनलिस अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सकाइब जरू करे साथ आप लोग जो है वीडियो को सेयर भी करे जि से की जादा जादा लोगों तक यह इनफॉर्मेशन पहुंचे सतने वाद